Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है उन कैंडिडेट के लिए जिन्होंने भी रेडियोग्राफर 2022 Group 5 का एग्ज़ाम दिया था। जी हाँ, आज का वीडियो में हम देखेंगे Group 5 2022 का एग्ज़ाम पेपर। जी हाँ, क्वेश्चन पेपर कैसा आया था, कितने इसमें क्वेश्चन आए थे और किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे, आपके सिलेबस से कितने क्वेश्चन पूछे गए थे, साथ ही क्वेश्चन जो आए थे उनके करेक्ट आंसर क्या है वो भी हम देखेंगे। तो सारी जानकारी वीडियो में हम चेक करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अभी हाल ही में Group 5 के एग्ज़ाम हुए हैं, इसमें रेडियोग्राफर का भी एग्ज़ाम हुआ था, तो इसके पेपर को आज हम देखेंगे। इसमें आप देखेंगे जिसमें भी ग्रीन लाइन आ रहा है वो हमारा करेक्ट ऑप्शन है, मतलब करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट किया गया है कैंडिडेट के द्वारा। और अगर आपने रॉन्ग ऑप्शन सेलेक्ट किया है या फिर उसका आंसर नहीं दिया है तो इस प्रकार से कलर में आपका आंसर दिखाई देगा। और अगर इसका जो करेक्ट आंसर है, करेक्ट ऑप्शन है, वो येलो कलर में दिखाई देगा। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निम्नलिखित से कौन सा अनुच्छेद समान नागरिक संहिता से संबंधित है? इसका करेक्ट आंसर है अनुच्छेद 44। निम्नलिखित में से संगठन का उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को उदार बनाना है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है विश्व व्यापार संगठन। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, अमृतसर में स्वर्ण मंदिर डैश द्वारा निर्मित सिखों का सबसे पवित्र मंदिर है। इसका करेक्ट आंसर है गुरु अर्जुन देव। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1964 से 66 के राष्ट्रीय शिक्षा आयोग ने सिफारिश की थी कि शिक्षा पर घरेलू उत्पाद का कम से कम कितना प्रतिशत खर्च किया जाए ताकि शैक्षणिक उपलब्धियों में उल्लेखनीय वृद्धि हो। तो इसका करेक्ट आंसर है 6%। इसके बाद इंग्लिश के क्वेश्चन आए थे जिसमें आपको क्रम से जमाना था एक पैराग्राफ को, तो इसमें आप देख सकते हैं इसका करेक्ट आंसर है सी। इसके बाद एक और ऐसा ही क्वेश्चन आया था, इसका करेक्ट आंसर है डी। क्वेश्चन नंबर 7 देखेंगे तो इसमें एक इसमें आपको ऑप्शन दिए गए थे, इनका प्रयोग करना था, जिसमें आप देखेंगे Monali-, Monalisa has dash up on her freewheeling life style to settle down dash her baby daughter. तो इसमें आपको 4 ऑप्शन दिए गए थे, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी गिवन विथ। आठवां क्वेश्चन है, out of the given option choose the most appropriate on the fill in the blank. The ship, इसका करेक्ट आंसर है the ship has sunk. Energy is produce in the sun by, सूर्य द्वारा ऊर्जा का उत्पादन किया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर है परमाणु संलयन द्वारा। पोटेशियम की परमाणु संख्या कितनी है? 19। हमें पृथ्वी की सतह पर सूर्य का प्रकाश प्राप्त होता है किस प्रकार की के प्रकाश पुंज है? अपसारी। केल्विन पैमाने पर बर्फ का गलनांक 273 केल्विन होता है। ये मैथ का एक क्वेश्चन आया था फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर है 49।
यदि तीन क्रमागत संख्याओं का योग पंद्रह है तो मध्य संख्या का वर्ग कितना होगा? इसका करेक्ट आंसर है पच्चीस। इसमें ये घन वाला एक भी क्वेश्चन आया था, इसका करेक्ट आंसर जी है। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए। पुस्तकें, स्टेशनरी, इसका करेक्ट आंसर है सब्जी, किराना। एक दुकानदार ने बारह सौ चौंतीस रुपये में एक वस्तु खरीदा, लाभ प्रतिशत कितना होगा यदि उसने चौदह बत्तीस रुपये में बेच दिया? सोलह प्रतिशत। एक बेलन की त्रिज्या एक गोले के त्रिज्या के समान है, उनका आयतन भी बराबर है, बेलन की ऊंचाई उसकी त्रिज्या की कितनी गुनी है? तो इसका करेक्ट आंसर है चार बटे तीन। तीस लीटर मिश्रण में शराब और पानी का अनुपात क्रमशः सात अनुपात तीन है। मिश्रण में अनुपात को क्रम को उलट देने हेतु मिलाई जाने वाली पानी की मात्रा ज्ञात करें तो करेक्ट आंसर है चालीस लीटर। एक गोलाकार खोल जिसकी बाहरी त्रिज्या चार सेंटीमीटर और आंतरिक त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है, गोलाकार खोल का आयतन है तो इसका करेक्ट आंसर है उनचास दशमलव पाई घन सेंटीमीटर। अर्ध तत्सम शब्द का चयन करना था तो इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन ए आज्ञा। दीर्घ संधि का सही उदाहरण सदैव था। निम्न में से किस वाक्य में योजक चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया है? तो ऑप्शन डी में योजक चिन्ह का प्रयोग नहीं किया गया है। हिंदी में डैश की संख्या ग्यारह है तो सर्वनाम की संख्या ग्यारह है। विदेशज शब्द का उदाहरण कौन सा था? तो किस्मत, किताब और नकल विदेशी शब्द के उदाहरण हैं। शरीर को ऊपरी और निचले हिस्सों में बांटने वाले तल को क्या कहा जाता है? अनुप्रस्थ विमान, मतलब ट्रांसवर्स प्लेन इसे हम बोलते हैं। एक्सरे कैथोड में निम्नलिखित में से कौन सा होता है? फिलामेंट और फोकसिंग का। निम्नलिखित में से डीसीजी से संबंधित है आंखें। निम्नलिखित में से कौन मूत्राशय का रेडियोग्राफर अध्ययन है जिसमें एक नलिका के माध्यम से एक निरूपण माध्यम का सीधा इंजेक्शन शामिल है? तो इसका करेक्ट आंसर है इंट्रावीनस पाइलोग्राम। मानव शरीर में पर्शनिका हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो पैर। कैल्किनियस बोन कहाँ पाई जाती है? तो ये पैर में पाई जाती है। कलाई के एक्सरे से संबंधित रोगी की स्थिति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? कंधे, कोहनी और कलाई सभी अनुप्रस्थ तल में होना चाहिए, लेकिन केंद्रीय बीम के लंबवत नहीं होना चाहिए। ऑप्शन डी सही आंसर है। शरीर रचना के जनक कौन थे? एंड्रियास वेसलियस।
What is the nature of developing solution? तो डेवलपिंग सॉल्यूशन का नेचर एल्काइन होता है, क्षारीय अम्लीय नहीं होता है। मेडिकल डायग्नोस्टिक एक्सरे डिवाइस में पोजीशन इंडिकेटिंग डिवाइस पीआईडी क्यों होना चाहिए? तो इसका करेक्ट आंसर है ए और बी दोनों। निम्नलिखित में से कौन परमाणु ऊर्जा विकिरण संरक्षण नियम 2004 द्वारा चिकित्सा जोखिम की परिभाषा में शामिल नहीं है? तो व्यवसाय द्वारा उजागर पेशेवर। रेडियोग्राफर में समांतरित का मुख्य प्रभाव क्या है? फोकस बढ़ाने के लिए। एक्सरे ट्यूब में ऊष्मा अपव्यय की विधि है चालन। परमाणु ऊर्जा नियामक बोर्ड के अनुसार भारत में एक व्यावसायिक कर्मचारी के लिए एक वर्ष के लिए एक्सपोजर की वार्षिक सीमा कितनी है? तीस M S C M S V. अंधेरे कमरे में आरक्षिता बनाने के लिए किस पक्ष का उपयोग किया जाता है? सूखा पक्ष। निम्नलिखित में से किसे कोशिका की आत्मघाती की थैली कहते हैं? तो लाइन का लाइसोसोम को बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी हड्डी घुटने के जोड़ में शामिल नहीं है? तो रेडियस नहीं है। निम्नलिखित में से किसकी जांच रेडियोग्राफर निरीक्षण अधिकारी द्वारा नहीं की जा सकती? खरीद की रसीद की आवश्यकता नहीं है। दंत चिकित्सक के कार्य के कारण उसकी वार्षिक प्रभावी खुराक में सबसे बड़ा योगदान है प्रसार विकिरण, मतलब स्कैटर रेडिएशन। एईआरबी मानकों के अनुसार एक उजागर व्यवसायिक कार्यकर्ता के लिए समकक्ष खुराक की वार्षिक सीमा क्या है? पाँच सौ एम एस वी। विकासक और रासायनिक पदार्थ विलयन में प्रयुक्त विलयन है पानी। एन्सेफेलोग्राफी एन्सेफेलोग्राफी डैश को मापता है मस्तिष्क में विद्युत संकेत। स्केफॉइड के पूर्वकाल तिरछे दृश्य के लिए हाथ और कलाई को पीए स्थिति से डैश द्वारा बाद में घुमाया जाता है 45 डिग्री 45 डिग्री पर। एक घनत्व मापी है किसी सामग्री के घनत्व को मापने के लिए प्रयुक्त मीटर। विकिरण के संपर्क की इकाई है रॉन्टजन। श्वसन मापी क्या मापता है? फेफड़ों के अंदर और बाहर जाने वाली हवा का आयतन। स्टॉप बाथ की प्रक्रिया का मुख्य उद्देश्य क्या है? विकासक को बेअसर करे और विकासशील प्रक्रिया को रोके। निम्नलिखित में से किस रोगी में एक्सरे में हैरिस रेखाएं अधिक स्पष्ट होंगी? तो करेक्ट आंसर है केंद्रीय तंत्रिका तंत्र रोगी।
पोटेशियम द्वारा विकिरण से किस भाग को बचाया जा सकता है? करेक्ट आंसर है थायराइड। अंधेरे कमरे का दूसरा नाम क्या है? प्रसंस्करण कक्ष या प्रोसेसिंग रूम। यदि स्रोत और विचाराधीन क्षेत्र की दूरी डी है और विकिरण की तीव्रता आई है तो आई और डी के बीच का संबंध क्या होगा? I D के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती है। एक्सरे ट्यूब एक विशेष प्रकार की डायोड होती है। व्यसन क्या है? जब अंग को शरीर के करीब लाया जाता है। दंत प्रयोजनों के लिए उपयोग किए जाने वाले एक्सरे उपकरण की जांच की आवृत्ति क्या है? 48 महीनों में कम से कम एक बार। जनता के लिए सुरक्षित खुराक दर क्या है? एक एम एस वी। सत्तर से नब्बे के वी के लिए रेडियोग्राफी में उपयोग किए जाने वाला पसंदीदा ग्रेड अनुपात आठ अनुपात एक है। निम्नलिखित में से कौन सी चपटी हड्डी नहीं है? पिंडली की हड्डी, टीबिया। मानव शरीर में कितने कशेरुक होते हैं? कितने वर्टिब्रा होते हैं? Thirty three. सिनेप्लोग्राफी छवियों को कहाँ रिकॉर्ड करती है? चलचित्र फिल्मों पर छवियाँ। एंजियोग्राफी से पहले ठोस भोजन के लिए कितने घंटों का उपवास आवश्यक है? चार से छः घंटे। हिस्टेरोसैल्पिंगोग्राफी का प्रयोग निसंतान के लिए किया जाता है। निम्नलिखित में से किस स्थिति में रोगी लेटा हुआ है? प्रोन पोजीशन में। यह रेडियोग्राफर क्या दिखाता है? सामान्य कंधे का एपी दृश्य। सुरक्षा प्रकाश के रूप में उपयोग किए जाने वाले बल्ब की वाट क्षमता कभी अधिक नहीं होनी चाहिए पंद्रह वाट से। एक्सरे फिल्म के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन सही है? इमल्सन सिल्वर हैलाइड और जिलेटिन। घुटने में मौजूद पटेला हड्डी की श्रेणी क्या है? तिल के बराबर हड्डी मतलब sesamoid bone. Screen film radiography केवी बदलने का क्या असर होगा? कंट्रास्ट में कमी हो जाएगी। व्यक्तकारी समाधान में पोटेशियम ब्रोमाइड का उपयोग निरोधक के रूप में किया जाता है। गुर्दे की पराध्वनि डैश में किया जाता है, बढ़ा हुआ मूत्राशय। निम्नलिखित में से कौन सी शरीर गुहा जिसमें हृदय और फेफड़े होते हैं? वक्षीय थोरेसिक में। नीचे दिए गए रेडियोग्राफ में जी चिन्ह का अर्थ है अवर ललाट विदर, मतलब आपका इंफीरियर फ्रंटल फिशर। बुनियादी दृश्य रेडियोग्राफ के लिए कोहनी की शारीरिक संरचना में कार्पल्स नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी हड्डी कंधे के जोड़ में शामिल नहीं है? आपका कोहनी का हड्डी मतलब अल्ना। हस्तचालित प्रसंस्करण में विकासक क्यू समाधान का इष्टतम तापमान कितना है? बीस से बाईस। वह तल जो शरीर को दो बराबर दाएं और बाएं हिस्सों में विभाजित किया करता है कहलाता है मध्य समांतराल, सैजिटल प्लेन बोलते हैं। निम्नलिखित में से कौन परिरक्षण विधि और उसके वितरण विवरण का सही मेल नहीं है? व्यक्तिगत एप्रन, ये एप्रन प्राथमिक जोखिम से बचाते हैं।
इसके बाद है विकासक समाधान में उत्प्रेरक का कार्य क्या है? पायसन को फुलाई, यह इमल्सन को फुलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक्सरे रूमेटॉइड एंथेसिस को दर्शाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है सी। माइलोग्राफी में संबंध में से निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? कंट्रास्ट डाई से एलर्जी की प्रतिक्रिया को कोई खतरा नहीं है, ऑप्शन सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्सरे कक्ष में निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास सुरक्षित नहीं है? फ्लोरोस्कोपी के दौरान पैलिसफेन एक दस्ताने वाले हाथ से किया जाए। गर्भ की कौन सी अवधि भ्रूण के केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के लिए सबसे संवेदनशील मानी जाती है, जिसके दौरान कोई एक्सरे परीक्षा नहीं की जाएगी? आठ से पंद्रह सप्ताह। व्यक्तिगत परीक्षण परिधान की देखभाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? तहबंद की मोटाई 0.25 मिलीमीटर शीशे से कम होगी। निम्नलिखित में से कौन ग्रे के गहरे रंगों के साथ निरूपण के लिए जिम्मेदार है? इसका करेक्ट आंसर है उदनयन। उत्कोनयन। पराध्वनि में किस आवृत्ति का उपयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर है दो से बीस मेगाहर्ट्ज। निम्नलिखित में से किस स्पेक्ट्रम रेंज का उपयोग एक्सरे फिल्म की उच्चतम संवेदनशीलता के कारण फिल्टर के रूप में नहीं किया जा सकता? नीले हरे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन डेसीमीटर के बारे में गलत है? विकिरण डोसीमीटर विकिरण से सुरक्षा प्रदान करता है। एक्सरे अनुप्रयोगों में तापीय ऊर्जा को निम्नलिखित में से किसमें मापा जाता है? ऊष्मा इकाइयों में। निम्नलिखित में से कौन सा पद अग्रभाग को शरीर की ओर झुकने की गति का वर्णन करता है? आंकोजुन। निम्नलिखित में से कौन सा स्वचालित प्रसंस्करण का लाभ नहीं है? फिल्मों को हाथ से सुखाना। निम्नलिखित में से कौन सा विकासक समाधान में परिरक्षक के रूप में प्रयोग किया जाता है? Sodium sulphide. नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश ऊर्जा की मात्रा है जो आयनकारी विकिरण सामग्री के प्रति ग्राम वितरित करता है। आंसर है अवशोषित खुराक। निम्नलिखित में से कौन एक्सरे विकिरण के प्रसंभ्या विशेष प्रभाव की विशेषता नहीं है? अनुवांशिक प्रभाव प्रसंभाव्य नहीं है। सुरक्षित रोशनी में फिल्म के अत्यधिक संपर्क में आने का परिणाम होगा कोहरा। घुटने के जोड़ की रेडियोग्राफी कराते समय रोगी को झूठ बोलना चाहिए। सुपाइन। आयोडीन युक्त कंट्रास्ट मीडिया को इंजेक्ट करते के हृदय प्रणाली के रेडियोलॉजिकल अध्ययन का नाम है एंजियोग्राफी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स एक फाउंटेन पेन के आकार का है और इसमें एक छोटा आयनीकरण कक्ष होता है जिसके आंतरिक इलेक्ट्रोड में हेयर पिन मूवमेंट के रूप में एक गिल्ड क्वार्ट्ज फाइबर जुड़ा होता है। इसके लिए रबर बैंड है जिसे अब उजागर इलेक्ट्रोड सिस्टम द्वारा चार्ज कराने के लिए उपकरण को सक्षम के लिए हटाया जा सकता है। उपरोक्त विवरण एक्स को पहचाने, पॉकेट डोज मीटर इसका करेक्ट आंसर है। फ्रेंड्स, यही था एग्जाम क्वेश्चन पेपर जो कि रेडियोग्राफर 2022 एग्जाम का है। आज के लिए इतना ही, thank you.